नमस्ते फ्रेंड्स मैं विश्वास पेटेवाले फ्रेंड्स आजके वीडियो में आपको बताऊंगा कि यह जो कूलर है इसमें फ्लोट वाल कैसे लगाना यह 150 रुपे का था ब्रास वाला है यह फ्लोट वाल है जैसे टंकी पर लगता है हाप इंच वाला फ्लोट वाल है यह यह फ्लोट वाल इसमें लगाते हैं तो यह जो टंकी है तंकी में पानी भरने की जरुत नहीं पड़ती है क्योंकि यह तंकी का पानी दुपकले में 2 घंटे-3 घंटे में चलाते हैं तो यह पानी की लेवल कम हो जाती है मैन्यूरी भरना पड़ता इसमें और रात में चलात और बहुत सारी चीज़े हो सकती है यदि यह 150 रुपीज का यदि यह लगाते हैं तो यह automation जैसे काम करेगा कुछ ज्यादा यूगार करने की जरूत नहीं है को आशर यहां लगा दो और उसके पीछे से इसमें लगा दो तो हो जाता है तो इसमें मैं आपको लगा के दिखा देता हूं इसको लगाने के लिए कुलर के पास में पाइपलान लाना जरूरी है तो देखिए मैंने इस तरह स पढ़े और जल्दी हो जाए इसमें ज्यादा एक्सपर्ट की जरूत नहीं पढ़ती है और यह स्टॉपक लगा है स्टॉपक लगाने के बाद मैंने इस तर से अटेश्मेंट किया है तो यह मैं यहां लगा दूंगा यहां तक मैंने लाया है इसको चालू करता है यह पाली आ शॉपक में यह चारो नुटबोर खोल लिये है यह स्टेंस टील वाले इसमें रश्ट नहीं लगा है यह मार्गे में मेन ऑल जाते है किसी भी हाडवेर शॉप में तो इसको बोलना पड़ता है कि इसके लाइप अच्छी रहती है रस्ट नहीं पकड़ता और यह कभी भी ख तो इसको 75% जब लेवल फूल रहता है उसी समय इसको सेट कर रहा है ताकि जब कुलर बंद करेंगे तो जो उपर वाला पानी नीचे आएगा तो ओर्फ्लो नो हो जाए तो देखिए इसको अंदर से लगाना है तो इस तरह से लगाना है देखिए मैं थोड़ा सा उपर लगा रहा हूँ इस कंडिशन में रहेगा जब 75% टंकी भर जाएगी तो यह बंद हो जाएगा और दूसरी बात यह जो मोटर है यह मोटर भी जो मिमिंआत कर देता हूँ यहाथ से हो सकता है यहाथ से च्च्चीण हो गया taken a च्वगया और सबसे बड़िया इसकी यह है दोस्तों क्यों कि इसमें बड़े-बड़े वाशर रहे तो यह जाली है तो जाली से पास हो जाता हुर दे एदर बढ़र-देख भर, यहां से मह मैंने यहां float wall लगा दिया यह brass वाला उसके बाद में इसको connection करना है क्योंकि मुझे मैंने यह stockcock लगाया है तो stopcock लगाने के लिए दो तरगे connection आती है एक यह आता है वायर मेश वाला और एक प्वीस वाला तो यह सस्ता वाला आता है और यह तोवा महिंगा वाला आता है यह 40 रुपे का तो यह 40 रुपे वाला लगाएंगे क्योंकि इसके जो connector है यह ब्रास वाले है यह क्रोम की उसमे यह एक बार इसमें यहां वाशर भी रहते हैं तो जैसे कि आपने देखा है कि यहां मैंने यह फ्लोट वाल लगा दिया तो फ्लोट वाल के अभी जो stopcock है यहां पर मैं इसको tight कर दूँँगा यह टेफलोन भी लगा सकते हैं पर इसमें वाशर हुने करण लिक का कोई चांस नहीं रहता है और यह दूसरा जो कनेक्शन है यहां लगाऊंगा मैं दीखें बहुत ही सिंपल है यह इसमें कुछ भी technician की जरूत नहीं परते हैं आप घर्मी भी कर सकते हैं जैसे चालू कर देता हो तो थोड़ा सा पानी आ रहा है देखेंगे तो जैसे टंकी पूरी भर जाएगी थोड़ा सा भर जाएगी 80 परसेंट तो यह बंद हो जाएगी मैंने 75 परसेंट पर सेट किया था पर अभी 85 परसेंट भरने पर कट हो जाएगा तो यह तो यह 100 परसेंट बंद हो जाता है देखिए यह से कुछ भी पानी नहीं आ रहा तो अभी इसमें टंकी भरने में थोड़ा समय लगेगा क्योंकि यह बहुत ही दीरे धीरे भर रह आ है और थोड़ी सी देखिए इसमें थोड़ी सी ग्याप है क्योंकि यह जब कुलर चालू तो अब भी मैं दिखा आपको दिखा जिता हो इसका पानी कम करके दिखा जिता हो कि ये पानी इसमें भरता है या नहीं भरता है तो अभी ये मैंने पास बकेट है तो बकेट में इसका पानी निकाल देता हो जैसे कि अब हम समझ जेते कि कुलर का पानी खतम हो गया तो ये इस इसमें भर जाएगा देखिए कूलर का पानी बखेट में निकाल दिया तो यह इसका पानी चालू हो गया तो इसमें भरते जा रहा है तो यह 100% वर्क करता है जिसमें कुछ भी नहीं गिए करण भी नहीं लगता एक बार आपको खर्चा करना है तो अब जैसे यह पानी भर रहा तो जैसे मैं समझ यह पानी जो भरा है इसको फिर से टाल देता हो तो यह बं हो जाना चाहिए तो देखिए मैं यह पानी इसमें डा पूरी तरह से ये बंध हो गयाँ इसमरसीबल 25 में क्या होता है यह जो सब्सक्राइब खुझ जाते हैं या कभी-कभी इसका यह कवर निकल जाता है तो इसको इसके टार से बाधना जरूरी है तो यह मैं इसके पाद से बांद दिया और इसके अंदर या इसके यह रेशे चले जाली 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 इसके उपर लगा देने से यह भी मोटर कभी खराब नहीं होगी फ्रेंड्स यदि मैंने बदाई हुई ट्रिक आपको अच्छी लगी और काम के लगी तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और मेरे चानल को जरूर सब्सक्राप कीजिए वीडिय तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू